आज हम लोग बात करने वाले हैं कैसे टॉपिक की उपर जो कि आपके music listening experience पर काफी ज्यादा impact डालता है यदि आप एक music lovers हैं यदि आप एक good quality का music सुनना पसंद करते हैं देन आपको जरूर से पता होने चाहिए कि आपके जो earphone, earbuds, neckband या फिर जो headphones होते हैं उनके अंदर driver size क्या होता है So guys, driver size के बारे हम बात करने पहले सबसे पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि exactly what is a driver So guys, यदि हम बात करने driver की तो यह आपके earphone, आपके headphones के अंदर लगा हुआ एक electromagnetic components होता है जो कि electrical signals को sound waves में convert करता है और यहीं sound waves हमको music के form में सुनाई देती है Now हम लोग बात कर लेते हैं driver size के बारे में So driver size जो होता है वो इसी driver का size measure किया जाता है जो कि generally mm मतलब की mm में measure होता है यदि हम बात करें किसी earphone, neckband या earworks की तो इस case में यो driver size 6 to 15 mm तक vary करता है और जो हम बात करें किसी headphone की तो यहाँ पर जो driver size है वो 20 to 50 mm तक vary करता है So now बात करते हैं कि आखर एक perfect sound के लिए एक perfect driver size क्या होगा तो मैं आपको यह बता दूँ पहले clear कर दूँ कि एक good sound quality के लिए सिर्फ driver size ही matter नहीं करता है यहाँ पर और भी काविसार effectors है जो कि इस पर effect डालते हैं बट ज़िदी हम driver size की बात करते हैं यहाँ पर एक small size को driver होता है वो यहाँ पर detailed and clarity को produce करता है और यदि एक larger size के driver होता है वो यहाँ पर base को produce करता है So guys यहाँ आपर हम लोग बात कर लेते हैं driver size की according की वो किस प्रकार का sound wave produce करेगा तो यहाँ बात करें एक small size driver की जिसका की size लगवक to 9 mm की बीचे vary करता है तो वो guys एक high frequency में detailed sound को produce करेगा यहाँ बात करें एक mid size driver की जिसका size लगवक 10 to 12 mm की बीच में रहता है तो वो एक balance sound को produce करता है between clarity and bass यदि हम बात करें एक large size driver की जिसका की size 13 mm के उपर जाता है तो वो यहाँ पर heavy based को produce करता है बट जैसे कि मैंने वो को बता है कि सिर्फ driver size ही एक better sound quality के लिए responsible नहीं होता है यहाँ पर और भी काफी चाहिए होती है जैसे कि design, material, tuning of earphones भी यहाँ पर एक vital role play करता है for a good sound quality अब लोग बात करें कि आपके लिए perfect driver size क्या होगा तो यह depend करता है कि आप किस परकार का music सुनना पसंद करते है यदि आप एक classical और jazz music सुनना पसंद करते है then small size का driver आपके लिए best रहेगा यदि आप rock और electronic type का music सुनना पसंद करते है then आपके लिए large size का driver सही रहेगा और यदि आप एक balance sound को सुनना पसंद करते है then guys mid size driver is perfect for you so guys I hope आपके लिए आगे होगे क्या खर what is driver and what is driver size और अब यदि आप next time को भी earphone, earphone, snack band या फिर headphone पर्चेस करने जाएंगे तो आप अपने according एक better, एक best driver size को choose कर पाएंगे so I hope guys वीडियो आपको पसंद आएगा मैं मिलता हूँ से बहुत जल आने वाले next video में तब तक के लिए, bye bye